नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Manohar ki rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं बिल्कुल मार्केट जैसी परफेक्ट फ्रूटी की रेसिपी। इसे बनाना इतना आसान है कि कोई भी बना लेगा। सिर्फ 10 मिनट में ये फ्रूटी बनकर तैयार हो जाती है और सबको बहुत पसंद आती है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। फ्रूटी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक पका हुआ आम लिया है और एक कच्चा आम लिया है जो थोड़ा टेस्ट में खट्टा है। इन दोनों आम को हमने अच्छे से धो लिया है। अब इसे हम छील लेंगे। सिर्फ तीन चीज़ों से ये घर पर फ्रूटी बनकर तैयार हो जाती है और आप देखेंगे कि इसे बनाना कितना आसान है। आम को हम छील लेंगे और छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। अभी मार्केट में आम बहुत अच्छे आ रहे हैं और गर्मी में सभी को ठंडा कुछ पीना अच्छा लगता है, तो हम घर पे ही हेल्दी तरीके से इस तरीके से फ्रूटी बना सकते हैं। आम को छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से आम को हमने कट कर लिया है। अब हम केरी को भी कट कर लेते हैं। ये टेस्ट में थोड़ा खट्टा है आम, खट्टी मीठी फ्रूटी अच्छी लगती है। आप चाहें तो इसमें नींबू भी डाल सकते हैं और आपको ज़्यादा खटाई पसंद हो तो आप इसमें kacche aam की मात्रा और बढ़ा सकते हैं। इसी तरीके से हम kacche aam के भी टुकड़े कर लेंगे। हमने दोनों आम को टुकड़ों में कट कर लिया है। ये आम थोड़ा सा खट्टा है, कलर आपको वैसा ही लग रहा है लेकिन ये टेस्ट में खट्टा है। अब एक मिक्सी का जार लेंगे और इसमें दोनों आम को डाल देंगे और फाइन पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए फाइन पेस्ट बन चुका है। इस पल्प को हम एक बाउल में निकाल देते हैं। आप ज़्यादा मात्रा में भी बना सकते हैं, मैंने यहाँ पे दो ही आम लिए हैं। गैस पर एक पैन रखेंगे और सारा पल्प इसमें डाल देंगे और लगातार इसे चलाते जाएंगे। दो मिनट तक हमें इसे पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। आप देखेंगे दस मिनट में ही घर पे इतनी शानदार फ्रूटी बनकर तैयार होती है कि आप तो इसे बार-बार बनाना चाहेंगे।
अब इसमें शक्कर डाल देते हैं। शक्कर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। शक्कर डालने के बाद हमें दो मिनट तक इसे और पकाना है। शक्कर को मेल्ट कर लेते हैं, लगातार चलाते जाएँगे और एक साइनी सा पेस्ट बनकर तैयार हो जाएगा। ये देखिए शक्कर हमारी मेल्ट हो चुकी है और एक साइनी पेस्ट बन गया है। इसे छोड़ना नहीं है, हमें लगातार चलाते जाना है। मुश्किल से दो या तीन मिनट लगते हैं। आप इसे फ्रीज में पंद्रह से बीस दिन तक आप स्टोर भी कर सकते हैं। देखिए हमारा पल्प पक गया है, बस इतना ही पकाएँगे, ज़्यादा कुक नहीं करेंगे इसे। इस स्टेज पर गैस की फ्लेम बंद कर देते हैं, ठंडा होने देते हैं। अब इसको छान लेंगे। छानने के लिए बड़ी छन्नी ली है, जिसे आसानी से छन जाएगा। कोई भी मेहमान घर पे आए तो हम घर पे फ्रूटी बनाकर पिला सकते हैं, हमें मार्केट जाने की ज़रूरत ही नहीं है। और बिल्कुल हेल्दी तरीके से हमारे सामने, आँखों के सामने बनेगा जो भी बनेगा। ये देखिए हमने छान लिया है। अब इस पल्प को आप स्टोर कर सकते हैं और जब आपको ज़रूरत हो इसमें पानी मिलाकर आप फ्रूटी बना सकते हैं। फ्रीज़ में ये दस से पंद्रह दिन तक चल जाएगा। हमें अभी पीना है तो इसमें एक से डेढ़ गिलास पानी मिला देते हैं और अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए हमारी फ्रूटी तैयार है। इसको फ्रीज़ में रख के ठंडा कर लेते हैं। ठंडा होने के बाद इसे सर्व कर लेंगे। ठंडी ठंडी फ्रूटी तैयार है। इस तरीके से आप भी सिर्फ दस मिनट में आप फ्रूटी बनाकर पी सकते हैं, बच्चों को पिला सकते हैं। तो आप भी इस तरीके से फ्रूटी घर पर बनाइए, सबको पिलाइए और सबका मन खुश कीजिए। और मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद। इसी तरह की इजी रेसिपी देखने के लिए बने रहिए मेरे यूट्यूब चैनल manohar ki rasoi पर।